जिन लोगों को भी अंग्रेजी के शब्दों को पढ़ने या लिखने में दिक्कत आती है तो आज की क्लास को जरूर से देखना, क्योंकि आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ ऐसे छोटे-छोटे अंग्रेजी के शब्द जिनका सही तरीके से उच्चारण करना मैं आज आपको बताऊंगी। तो चैनल पे नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर दो सब्सक्राइब, वीडियो को कर दो लाइक। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास।
देखिए, अगर किसी शब्द में दो अक्षरों के बीच में आई आता है तो वहाँ पर उसे हम छोटी ई पढ़ते हैं। जैसे एस I T, अब यहाँ पर बीच में आई आ रहा है तो इसे हम छोटी ई पढ़ेंगे। तो एस को हम स लिखते हैं तो यहाँ स लिख देंगे, आई के लिए छोटी ई आएगा और टी को हम ट लिखते हैं तो यहाँ ट लिख देंगे। तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा स, और ये जो छोटी ई है ये स पे छोटी ई की मात्रा के रूप पे आ जाएगा और टी को ट लिख दिया तो ये बन जाएगा sit, S I T sit. उसी तरीके से के I T, तो यहाँ पर भी बीच में आई आ रहा है तो इसे भी हम छोटी ई पढ़ेंगे। के को क लिखते हैं तो यहाँ हम क लिख देंगे, आई के लिए हम छोटी ई लिखेंगे, टी को ट लिखते हैं तो यहाँ ट लिख देंगे। तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा क, और ये जो छोटी ई है ये क पे छोटी ई की मात्रा के रूप में आ जाएगा और साथ में ट है तो ये ट लिख देंगे तो ये बन जाएगा kit, K I T kit. उसी तरीके से win, W I N, W को व लिखते हैं तो यहाँ व लिख देंगे और आई के लिए आ, हम छोटी ई लिखेंगे और एन को न लिखते हैं तो यहाँ न लिख देंगे। तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा व, ये यहाँ पर छोटी की व पे छोटी की मात्रा आ जाएगी और साथ में न, तो ये बन जाएगा win, W I N win. Big, B I G big, इसमें भी बी को ब लिखेंगे, आई के लिए हम ब पे छोटी की मात्रा लगा देंगे और साथ में जी है तो जी को हम ग लिखते हैं तो यहाँ हम ग लिख देंगे तो ये बन जाएगा big, B I G big. उसी तरीके से pin, P I N pin, P को प लिखते हैं तो यहाँ प लिख देंगे, आई के लिए प पे छोटी की मात्रा आ जाएगी और एन को न लिखते हैं तो यहाँ न लिख देंगे तो ये बन जाएगा pin, P I N pin. Hit, H I T, इसमें भी एच को ह लिखते हैं तो यहाँ ह लिख देंगे, आई के लिए ह पे छोटी की मात्रा आ जाएगी और टी को ट लिखते हैं तो यहाँ ट लिख देंगे तो ये बन जाएगा hit, H I T हिट। क्लियर हुआ? देखिए, जब दो अक्षरों के बीच में ए आता है तो वहाँ पर हम ए को ए पढ़ते हैं। जैसे बी ए जी, तो इसमें बीच में ए है तो इसे हम ए पढ़ेंगे। बी को ब लिखते हैं हिंदी में तो हम ब लिख देंगे। ए के लिए आई की मात्रा आएगी। जी को ग लिखते हैं तो यहाँ ग लिख देंगे। तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा ब, और ये जो आई है ये ब पे आई की मात्रा आ जाएगी और साथ में ग आ जाएगा, तो ये बन जाएगा bag, B A G bag. उसी तरीके से एफ ए एन, तो यहाँ पर भी ए है तो इसे भी हम ए पढ़ेंगे। एफ को फ लिखते हैं हिंदी में तो फ लिख देंगे। ए के लिए आई की मात्रा आ जाएगी। एन को न लिखते हैं तो यहाँ न लिख देंगे। तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा फ, फ पे आई की मात्रा आ जाएगी और साथ में न, तो ये बन जाएगा fan, F A N fan. या जैसे मैट, एम ए टी, एम के लिए म हो गया, ए के लिए आई की मात्रा आएगी और टी को ट लिखते हैं तो ये बन जाएगा mat, M A T mat. उसी तरीके से आर ए टी, आर को हम र लिखते हैं, ए के लिए आई की मात्रा आएगी, टी को ट लिखते हैं तो ये बन गया rat, R A T rat. या जैसे bad, B A D bad, B को ब लिखते हैं और ए के लिए आई की मात्रा आ गई, डी को ड लिखते हैं तो यहाँ ड लिख दिया तो ये बन गया bad, B A D bad. उसी तरीके से टी ए पी, टी के लिए ट हो गया, ए के लिए आई की मात्रा और टी और पी को प लिखते हैं तो ये बन गया tap, T A P tap. Clear हुआ? अब देखते हैं ऐसे शब्द जिनमें दो अक्षरों के बीच में यू आता है तो वहाँ पर हम यू को अ पढ़ते हैं, ठीक है। जैसे एम यू जी, एम को हम हिंदी में म लिखते हैं तो यहाँ म लिख देंगे और यू के लिए हम अ का इस्तेमाल करेंगे। अ यानी अब अ की कोई मात्रा तो होती नहीं है, अ की ध्वनि होती है, ठीक है। तो हम यहाँ पर म के आगे कोई भी मात्रा नहीं लगाएंगे, ठीक है, इसे एज it is छोड़ देंगे। फिर जी को ग लिखते हैं तो यहाँ हम ग लिख देंगे तो ये बन जाएगा म ग मग, एम यू जी मग। उसी तरीके से जे यू जी, जे को हम ज लिखते हैं तो यहाँ ज लिख देंगे। और यू के लिए अ का इस्तेमाल होगा, यानी कि कोई भी मात्रा नहीं आएगी। और जी को ग लिखते हैं तो यहाँ ग लिख देंगे तो ये बन जाएगा ज ग जग, जे यू जी जग। उसी तरीके से एच यू टी, एच को ह लिखते हैं तो यहाँ ह लिख दिया। यू के लिए अ का इस्तेमाल होगा, यानी कि अ की ध्वनि आएगी। टी को ट लिखते हैं तो यहाँ ट लिख देंगे तो ये बन गया ह ट हट, एच यू टी हट। उसी तरीके से आर यू बी, आर के लिए र लिखेंगे और फिर यू को ऐसे ही छोड़ देंगे और बी के लिए ब, तो ये बन गया रब, आर यू बी रब। उसी तरीके से एच यू जी, एच को ह लिखते हैं तो यहाँ ह लिख देंगे, यू के लिए अ की ध्वनि आएगी और जी को ग लिखते हैं तो यहाँ ग लिख देंगे तो ये बन जाएगा hug, H U G hug. या जैसे एफ यू एन, एफ को फ लिखते हैं तो यहाँ फ लिख दिया, यू के लिए अ की ध्वनि आ गई, एन के लिए हम न लिखेंगे तो ये बन जाएगा fun, F U N fun. Clear हुआ? अब देख लेते हैं ऐसे शब्द जिनमें दो अक्षरों के बीच में ई आता है तो वहाँ पर हम ई को ए पढ़ते हैं, यानी कि उसके लिए ए की मात्रा का इस्तेमाल करते हैं। तो जैसे बी ई डी, बी को हम ब लिखते हैं तो यहाँ ब लिख देंगे और फिर ई है, ई के लिए हम ए का इस्तेमाल करेंगे और डी है, डी को ड लिखते हैं तो यहाँ ड लिख देंगे। तो जब इसे एक साथ लिखेंगे तो ये बन जाएगा ब और ये जो ए है ये ब पे ए की मात्रा आ जाएगी और साथ में ड, तो ये बन गया bed, B E D bed. उसी तरीके से पेट, पी ई टी, पी को प लिखते हैं तो यहाँ हम पी, प लिख देंगे, ई के लिए ए की मात्रा आएगी और टी के लिए ट लिखते हैं तो यहाँ हम ट लिख देंगे तो ये बन जाएगा पेट, पी ई टी पेट। उसी तरीके से एल ई जी लेग, एल को हम ल लिखते हैं और ई के लिए ए की मात्रा आएगी, जी के लिए ग, तो ये बन गया leg, L E G leg. फिर है आर ई डी, आर के लिए हम र लिखेंगे, ई के लिए ए की मात्रा का इस्तेमाल होगा और डी को ड लिखते हैं तो यहाँ ड लिख देंगे तो ये बन जाएगा आर ई डी रेड। या जैसे एच ई एन, एच को, एच के लिए ह हो गया ई के लिए एक ही मात्रा का इस्तेमाल होगा और एन को न लिखते हैं तो यहाँ न लिख देंगे तो ये बन जाएगा हेन, एच ई एन हेन। फिर है डब्ल्यू ई टी, डब्ल्यू के लिए व, ई के लिए ए की मात्रा का इस्तेमाल होगा और टी को ट लिखते हैं तो यहाँ ट लिख देंगे तो ये बन जाएगा wet, W E T wet. Clear हुआ? अब देखिए जहाँ पर दो अक्षरों के बीच में ओ आता है तो वहाँ पर हम ओ को औ पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? औ। जैसे पी ओ टी, अब इसमें बीच में ओ है तो इसे हम औ पढ़ेंगे। पी को प लिखते हैं तो यहाँ हम प लिख देंगे। ओ के लिए औ का इस्तेमाल होगा, ठीक है। और टी को ट लिखते हैं तो यहाँ हम ट लिख देंगे तो ये बन जाएगा pot, P O T pot. उसी तरीके से जे ओ बी, यहाँ पर भी ओ है तो यहाँ पर भी हम ओ के लिए ओ का इस्तेमाल करेंगे। तो जे को हम ज लिखते हैं तो यहाँ हम ज लिख देंगे। ओ के लिए ओ का इस्तेमाल होगा और बी, बी के लिए हम ब लिखते हैं, बी को तो ब लिख देंगे तो ये बन जाएगा job, J O B job. उसी तरीके से डी ओ टी, यहाँ पर डी को ड लिखते हैं और ओ के लिए ओ, ओ का इस्तेमाल करेंगे, टी को ट लिखते हैं तो ये बन जाएगा dot, D O T dot. उसी तरीके से एम ओ बी, अब यहाँ पर एम है, एम को म लिखते हैं और ओ के लिए ओ का इस्तेमाल होगा, बी को ब लिखते हैं तो यहाँ हम ब लिख देंगे तो ये बन जाएगा mob, M O B mob, ठीक है। उसी तरीके से एच ओ टी, एच को हम ह लिखते हैं तो यहाँ हम ह लिख देंगे, ओ के लिए ओ लिखेंगे और टी को ट लिखते हैं तो यहाँ ट लिख देंगे तो ये बन जाएगा hot, H O T hot. या जैसे एन ओ डी, एन को न लिखते हैं और ओ के लिए ओ का इस्तेमाल होगा, डी को ड लिखते हैं तो यहाँ हम ड लिख देंगे तो ये बन जाएगा N O D nod. Clear हुआ? तो यहाँ पर पूरी होती है हमारी आज की क्लास। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना।